नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online for you पर। दोस्तों, आज फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि पेंशन योजना के तहत एक हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये और पच्चीस सौ रुपये सरकार द्वारा पेंशन दी जाती है। दोस्तों, चाहे आपकी वृद्धा पेंशन हो, दिव्यांग पेंशन हो या फिर विधवा ही पेंशन क्यों ना हो, दोस्तों तीनों पेंशनों के तहत यहाँ पर बड़ा लाभ दिया जा रहा है। दोस्तों, आपको यहाँ पे तमाम जानकारी दी जाएगी कि किस प्रदेश में, किस राज्य में कितनी पेंशन सरकार द्वारा दी जाती है। दोस्तों, साथ ही बताएंगे अगर आपकी पेंशन रुकी हुई है वह आपको कब मिलने वाली है, तमाम जानकारी आप इस वीडियो के द्वारा प्राप्त करेंगे। अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं करा है, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों, क्योंकि आपके लिए हम अलग-अलग तरह की नई-नई योजनाएं, नई-नई जानकारियाँ लाते रहते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, आपको पेंशन के तहत यहाँ पे तमाम जानकारी दे देते हैं। दोस्तों पहले बात करते हैं दिल्ली की। आप देख सकते हैं यहाँ पे दिल्ली में जिसकी उम्र यहाँ पर साठ से उनहत्तर वर्ष तक के बुजुर्ग को यहाँ पर दो सौ, दो हज़ार रुपये और उससे ऊपर वाले व्यक्ति को यहाँ पर पच्चीस सौ रुपये प्रति माह के हिसाब से दिए जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे बिहार, अब आती है बात बिहार की। अगर आप बिहार में रहते हैं तो दोस्तों बिहार में एक हज़ार रुपये प्रति माह के हिसाब से पेंशन सरकार द्वारा दी जाती है। दोस्तों अब बात आती है राजस्थान की। राजस्थान में पाँच सौ रुपये से लेकर सात सौ पचास रुपये तक प्रति माह पेंशन दी जाती है। दोस्तों अब बात आती है यूपी की, यानी कि उत्तर प्रदेश की। उत्तरप्रदेश में पाँच सौ रुपये प्रति माह के हिसाब से पेंशन दी जाती है। दोस्तों झारखंड में छः सौ रुपये प्रति माह, जबकि दोस्तों यहाँ पर कर्नाटक में आपको पाँच सौ रुपये से लेकर छः सौ रुपये प्रति माह के हिसाब से दी जाती है। दोस्तों ये जो पेंशन आपको दी जा रही है सरकार द्वारा, राज्य सरकार द्वारा आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र की जाती है। दोस्तों आपको बता दें कि अगर आपकी पेंशन रुकी हुई है तो दोस्तों आपकी पेंशन कब मिलने वाली है वह भी जान लीजिए। दोस्तों आपकी पेंशन तेईस फरवरी, जी हाँ दोस्तों तेईस फरवरी से आना प्रारंभ हो जाएगी, यानी कि फरवरी के लास्ट हफ्ते में आपकी पेंशन आना प्रारंभ हो जाएगी। दोस्तों साथ ही अगर आपने जीवन प्रमाण पत्र नहीं बनवाया है तो अपना जीवन प्रमाण पत्र बनवा लीजिए, क्योंकि जीवन प्रमाण पत्र बनवाने की लास्ट डेट अट्ठाईस, जी हाँ दोस्तों अट्ठाईस फरवरी लास्ट डेट है। अगर आपने जीवन प्रमाण पत्र नहीं बनवाया है तो अपना जीवन प्रमाण पत्र अवश्य बनवा ले, क्योंकि दोस्तों अगर आपने जीवन प्रमाण पत्र बनवा के जमा नहीं किया तो आप पेंशन का लाभ नहीं उठा पाएंगे और आपकी पेंशन रोक दी जाएगी। दोस्तों फिर आप कहोगे कि हमारी पेंशन रोक दी गई है, हमारी पेंशन नहीं आ रही है। तो दोस्तों वजह यही होगी, अगर आप जीवन प्रमाण पत्र जमा नहीं करेंगे तो आपकी पेंशन रोक दी जाएगी। दोस्तों ये थी हमारी आपके लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी, जो कि हमने अलग अलग राज्यों की आपको पेंशन बताया है, किस राज्य में कितनी पेंशन दी जाती है। दोस्तों आपको यह पेन यह जानकारी पेंशन के तहत अगर अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक करें और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों, क्योंकि हम आपके लिए अलग अलग तरह की योजनाएं और अच्छी अच्छी जानकारियाँ लाते रहते हैं। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।